पांच के फंडे के WINNING SERIES-19 में मिलते हैं दोस्तों। First question, Vikram-1 is a first privately built satellite launch vehicle in India. B. Research unit dedicated to the Gaganyaan project. C. First intercontinental ballistic missile with a range more than 20,000 kilometer. D. World first floating missile station near Greater Andaman. Vikram-1 क्या है? अब एकदम से सिंपल सा स्टेटमेंट है, सिंपल सा फैक्ट है। आपने क्लिक कर दिया है, आपको मालूम है। यस, मैं भी क्लिक करता हूं, वेरी गुड। यस, ये बिल्कुल आपका भी करेक्ट, मेरा भी करेक्ट, भाई आप पढ़ते हो, no issue. Vikram-1 is the first privately built satellite launch vehicle in India. दोस्तों न्यूज में इसलिए है कि Skyroot test fire space launch vehicle Vikram-1 rocket stage. Skyroot aerospace जो प्राइवेट ओन बॉडी है, प्राइवेट, प्राइवेटली रन कॉरपोरेशन है, ये जो बंदे हैं, ये बंदे एक्चुअली इसरो के ही थे, सब मिलके इन्होंने बनाया है। इन्होंने एक Vikram-1 स्पेस लॉन्च व्हीकल किया, इसका टेस्ट किया और टेस्ट सक्सेसफुल हो गया। इसको नाम दे दिया उन्होंने Kalaam-100, है ना। Kalaam-100 यानी डेडिकेटेड टू हमारे अर्स्टवाइल प्रेसिडेंट जो है एपीजे अब्दुल कलाम साहब, आ, जिनको मिसाइल, आ, साइंटिस्ट भी कहते हैं, जिन्होंने इंडिया के रॉकेट साइंस में काफी कुछ कंट्रीब्यूशन किया है, लायन, लायन शेयर है उनका। अब थर्ड स्टेज जो है, इन्होंने ये जो है इसका अच्छा थ्रस्ट प्रोड्यूस किया है और ये 108 सेकंड तक रहा है और बेहतरीन गया है, यानी सक्सेसफुल स्टेज पर है। ये बिल्ड किससे किया है कि high strength carbon fibre structure से, सॉलिड फ्यूल से, नॉवेल थर्मल प्रोटेक्शन सिस्टम और कार्बन एब्लेटिव नोजल से ये बनाया गया है। Second question, what is और are sources of funds to panchayat institution? Panchayat जो संस्था है उनको फंड कहां कहां से आता है? वन, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, हाँ, बहुत ही प्लेन क्वेश्चन है। One, central finance commission recommended grants. दूसरा, state finance commission recommended grants. तीसरा, grants of centrally sponsored schemes. और चौथा है टैक्स लेविड बाय पंचायत। एकदम सिंपल सा है, है ना, कोई ये नहीं है, आपको मालूम है। यस, मैं भी क्लिक कर रहा हूं, वेरी गुड, आपने क्लिक कर दिया। Yes, 1 2 3 and 4, all 4 are correct. ये भी भाई आपका भी करेक्ट होगा। अब यस, आप पढ़ते हो, नो इश्यू।
Why news, news में क्यों आ गया भाई, चलो देख लेते हैं। KCR trying to scuttle 73rd Amendment, ये तेलंगाना बीजेपी इन्होंने आरोप लगाया है कि तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, ये भाई सेंटर जब गवर्नमेंट जो फंड है ये डायरेक्टली जब पंचायत को दे रही है तो इनमें दिक्कत क्या है, है ना। तो चंद्रशेखर राव कहते हैं कि भाई मुझे डायरेक्ट दे दो, मैं फिर पंचायत को दूंगा। तो there is a tussle in the context of this fiscal federalism. हमारा अभी हम अलग दौर पर चल रहे हैं फिस्कल, हमारे सेंटर और स्टेट में कोई बन नहीं रहे भाई, बराबर है ना। तो ये कंसिस्टेंट टसल चल रहा है और टसल के वजह से इंडियन फेडरलिज्म जो है at the financial level, at the fiscal level strengthen नहीं हो पा रहा है। डायरेक्ट फंडिंग जो है सेंटर क्लेम कर रहा है कि भाई ये करप्शन नहीं होगा भाई, डायरेक्ट, आ, इनको मिल जाएगा, है ना, तो इसी वजह से प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो बराबर है, चेन कम हो गई, चेन कम हो गई तो ऑब्वियसली चैनल कम हो गई तो मिडल मैन कम हो जाते, मिडल मैन कम हो गया तो करप्शन कम होने के आसार ज्यादा है, ये पॉसिबल है। चलो ठीक है, Article 280 central finance commission से related, 283 BB state finance commission से रिलेटेड है, Article 243 H power to impose taxes by and funds of the panchayat है, और 11 शेड्यूल में 29 फंक्शनल आइटम्स है जो डेलीगेट करने हैं पंचायत को। तो ये रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स है, आप ध्यान दो। Okay, third question, Pangong Tso Lake क्या है भाई? सलाइन लेक है, दूसरा लैंडलॉक लेक है, क्या है? एकदम से सिंपल सा क्वेश्चन है ना, लेकिन बड़ा गुगली हो जाता है बहुत बार, है ना। थोड़ा सा ध्यान में रखो, यूपीएससी इतने ही सिंपल लेवल पर क्वेश्चन पूछती है, है ना, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, एकदम सिंप्लीफाइड वे से सोचो। देखो ये क्वेश्चन कैसा एकदम सिंपल है, है ना। दो फैक्ट्स दिए हैं Pangong Tso Lake के, देखिए क्या आंसर है, आपने क्लिक किया, okay very good, answer is C, both are correct. Saline lake है और एंडोरिक, अ, लेक है, that is landlock lake है, है ना। देखो न्यूज में क्या है, Pangong bridge construction is in occupied territory centre, है ना। ये चल रहा है बहुत दिनों से, जो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के क्रॉसिंग में जो है लद्दाख, ईस्टर्न लद्दाख में है। पहले ध्यान में रखो ये लेक कहाँ पे है, ईस्टर्न लद्दाख में है। कभी ऐसा भी पूछा जाता है लोकेशन, तो ध्यान में रखा, है ना। अब ये ट्रांस बाउंड्री लेक है एक्चुअली, ये आ, उधर भी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के उस पार भी है और इस पार भी है, एक डिस्प्यूटेड एरिया है, है ना। India is closely monitoring the construction of bridge by China's PLA, है ना। चाइना के uh, जो है uh, इन्होंने आ, ब्रिज बना लिया। ये देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको ब्रिज, ये दिख रहा है, ये ब्रिज बना लिया है, ठीक है। अब पहले क्या होता था कि यहाँ पे यदि चाइना की मिलिट्री है तो यहाँ से इतना पूरा ये ऐसा ऐसा घूम के, ये पूरा चाइना से ऐसा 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 घूम के उनको पूरा ऐसा राउंड मार के फिर इधर इधर आना पड़ता था, काफी घूम के। अभी कैसा है, यहाँ से ही डायरेक्ट इधर आ सकते हैं और इसी वजह से उनका जो टाइम है, शटल टाइम, वो कम हो गया है, है ना। पहले तो ये रुडॉक काउंटी से उनको चक्कर मारनी पड़ती, तो और ये दिक्कत वाली बात है। अब देखो भाई चाइना इस ढंग से ये घुसखोरी कर रहा है तो ये गलत है, इंडिया इसका मुंह तोड़ जवाब जरूर देगा। फोर्थ क्वेश्चन दोस्तों, which is not a member nation of Quadrilateral Security Dialogue QSD? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, नॉट है, कौन सा मेंबर नहीं भाई। Quadrilateral Security Dialogue में मालूम है आपको सिर्फ चार मेंबर्स है। ओके, आपका आंसर आ गया, क्या बात है, चलो बढ़िया। तो अभी ध्यान में रखो दोस्तों कि ये जो है, है ना, ऐसे सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, गूगली हो जाते हैं, है ना। कौन सा नहीं है आपको मालूम है, मैं भी क्लिक करता हूँ। ओके चलो क्लिक कर लेते हैं। आंसर इज बी, यूके नहीं है भाई, है ना, यूएसए, जापान है, ऑस्ट्रेलिया और इसके साथ इंडिया है। अरे थोड़ा सा आसानी से ध्यान में रह सकता है हमें, है ना, जैसे जियाओ बोल सकते हैं हम इसको, जियाओ, है ना, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए, जियाओ। ओके चलो ठीक है दोस्तों। न्यूज में इसलिए है कि Quad की समिट है जापान में और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जो है वो अभी विजिट करने वाले हैं। इन जनरल ब्रीफ में देख लेते पहले Quadrilateral Security Dialogue को हम Quad भी कहते हैं। चार मेंबर है भाई, हमने देख लिया है, है ना, क्या देख लिया है, जियाओ, है ना, जियाओ, फोर मेंबर्स। 2007 में Japanese prime minister Shinzo Abe जो है, इन्होंने ये कॉन्सेप्ट लाया और इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो थे असवाइल मनमोहन सिंह साहब, Australian prime minister John Howard and US vice president Dick Cheney, इन्होंने सपोर्ट किया। ये डिप्लोमेटिक और मिलिट्री अरेंजमेंट है, ध्यान में रखो, हाँ, अभी ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, डिप्लोमेटिक और मिलिट्री अरेंजमेंट है। लेकिन चाइना ये सोचते कि भाई उसका जो पावर और मिलिट्री पावर है इसको चेकआउट करने के लिए बनाई है, इसलिए चाइना इसको आशियन नाटो भी कहती है, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखो, बराबर है। ये जो चाइना सी है ये यहाँ पे चाइना डोमिनेट होना चाहता है और पैसिफिक इसमें, तो ये जो एरिया है ये एरिया ये Quad के थ्रू कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है।
Last question, tomb of Aurangzeb located in, Aurangzeb की, आ, मजार कहाँ पे है, टॉम कहाँ पे है, है ना। एक Khuladabad महाराष्ट्र, दूसरा सासाराम बिहार, तीसरा आगरा उत्तर प्रदेश, चौथा मेहरौली दिल्ली। कहाँ पे है भाई? सिंपल सा क्वेश्चन है, चलो क्लिक कर लो, मैं क्लिक कर रहा हूं, click. Answer is A Khuldabad Maharashtra. Khuldabad जो है ये Aurangabad डिस्ट्रिक्ट के करीब है, यानी उसके वो डिस्ट्रिक्ट में आता है महाराष्ट्र में। क्या है भाई न्यूज में क्या है? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने औरंगजेब टॉम के विजिट जो है दर्शकों के लिए रोक लगा दी थी, क्योंकि महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना जो है इनके लीडर जो है राज ठाकरे, इन्होंने ताकीद दे डाली कि भाई मुगल एम्परर का जो टॉम है यहाँ से हटा दो भाई, नहीं तो हम डिस्ट्रॉय कर डालेंगे। अब आ गया भाई हमारे इंडिया में वो ये बड़ा पोलराइजेशन का वगैरह इशू चल रहा है, है ना, उसमें ये सब हिस्ट्री की मिस्ट्री और मिस्ट्री की हिस्ट्री हो रही है, है ना, कुछ खरा नहीं अभी। सो मॉडेस्ट है, देखो खास बात है कि ये मजार कैसे, देखो पूरा ओपन दिख रहा है, सब modest open air grave of Aurangzeb, है ना। औरंगजेब वाज द सिक्स्थ एम्परर और मिलिट्री कैंप जो है भिंगर में अहमदनगर के पास, वहां पे third March 1707 at the age of 88 Aurangzeb की डेथ हो गई। और औरंगजेब के कहने पर ही औरंगजेब ने बोला था कि मेरे मरने के बाद फालतू के खर्चे नहीं करना, इसलिए इसका जो ये है मतलब जहाँ पे दफन किया गया है, पहले तो वहाँ भिंगर के पास ही दफन किया गया था, वहां से फिर यहाँ लाया गया वो, और बड़े ओपन मॉडेस्ट है ना, खर्चा नहीं, अलाउ नहीं। और उन्होंने ये कहा था कि मेरे पास जो बचा हुआ पैसा है, एक बहुत ही कम पैसा था, वो भी चैरिटी कर डालो। तो एक्चुअली कहते हैं कि औरंगजेब जो बड़ा सादगी के साथ जीते थे करके, ऐसा था वो, है ना। तो इस ढंग से हिस्ट्री बताई जाती है। लेकिन ये अभी फिलहाल में ये सब पोलराइजेशन का दौर है, so it needs to be क्या डाइल्यूटेड ऑल द थिंग्स, ये सब बंद होना चाहिए ताकि uh, भाई हमारा इंडिया सेकुलर है यार, और यहाँ पे India is called as a melting pot. Melting pot कहते हैं भाई इसको। मेल्टिंग पॉट का मतलब होता है कि सारी दुनिया से यहाँ कल्चर आया है भाई, ऐसा तो कोई ओरिजिन क्यों किसका है किसी को पता नहीं, कौन यहाँ का है किसको पता नहीं, बाहर से जो आया यहाँ पे समा गया, यहाँ के धरोहर को उसने अपना बना डाला। तो यहाँ पे क्यों भाई आप ये करना, डोंट नो, है ना, क्या होगा। तो सेकुलर जो इथोस है, it's actually culture of India, वो कल्चर को हमने प्रोटेक्ट करना चाहिए। सो दोस्तों पांच क्वेश्चंस आपने देख लिए, पांचों के पांचों आप समझ लो, अच्छे से पढ़ाई करो। All the best.